पांस साल के बाद आसाम में ना अंदोलन है ना आतांकवाद है सान्ती के साथ विकास ही विकास चल दाएंगे हम जो कहते हैं वो हम कहत करते हैं मित्रो और कॉंग्रेस पार्टी वो आएंगे आपको अलग अलग जाती की बात करेंगे अलग अलग समुदाय की बात करेंगे लोगों के बीच में मन मुटाओ भेज जगडा लगाने का प्रयास करेंगे वो उनकी राजनिति की पद्धती है राहुल बाबा आपकी पद्धकी आपको मुभारक हो हम तो नरेंद्र मोदी जी के सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास के नारे पर चले है और उसी नारे पर पांच साल में यहां पर विकास हुआ है मुझे आज यहां के सारे लोग मार्गरेटरा वले बताएं कि भई आपको हिंसा चाहिए या सांती चाहिए जोर से बोलो हिंसा चाहिए या सांती चाहिए बंदूख चाहिए या रोजगार चाहिए मित्रो पढ़ा लिखा डाक्टर यूँआ चाहिए या आतांकवाद के खपर में मरने वाला यूँआ चाहिए डाक्टर यूँआ चाहिए ना गुसपेट चाहिए या विकास की ट्रेन चाहिए बताईए मुझे एक बात बताओ भाई ए राहूल बाबा अपनी गोद्री में बद्रुदिन अजमल को लेकर घुमते है वो गुस्पेट रोख सकते है क्या जोर से बोलो रोख सकते है क्या बद्रुदिन को साथ में रखकर आसाम सलामत रह सकता है क्या जोर से बोलो रह सकता है क्या मित्रो मैं आज ए सभा के माध्यम से पूरी आसाम की जंता को वादा करने आया हूँ एक और पांत साल दे दिजे घुस्पेट आसाम के लिए भुतकाल बन जाएगी पाश्ड बन जाएगी यहां कभी घुस्पेट